हैलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप राशन कार्ड स्टेटस को किस प्रकार से अपने ही मोबाइल से, लैपटॉप, कंप्यूटर से ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप राशन कार्ड में कुछ भी काम करवाते हैं, जैसे कि मान लिया नया राशन कार्ड के लिए अप्लाई हो गया, या फिर राशन कार्ड में नाम चढ़ाना, नाम काटना, राशन कार्ड में नाम संशोधन, या किसी भी प्रकार का अगर आप राशन कार्ड में ऑनलाइन काम करवाते हैं तो उसके बाद जो है आपको एक जो है इस प्रकार से रसीद मिलता है और इस रसीद में आपका एक एक्नॉलेजमेंट नंबर भी होता है। और दोस्तों, आप इस एक्नॉलेजमेंट नंबर से ऑनलाइन ही अपने मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर से चेक कर सकते हैं कि आपका काम कितना दूर हुआ है, आपका प्रोसेसिंग कितना दूर हो रहा है, कहाँ पर है, नहीं है, या फिर रिजेक्ट हो गया है, जो भी उसका स्टेटस है आप उसको अपने ही मोबाइल से चेक कर सकते हैं, जो कि मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से आज बताने वाला हूं। इसके लिए जो है आपको कुछ भी करने का ज़रूरत नहीं है दोस्तों। सिंपली आप जो है अपने मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर में जो है एक वेब ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। जिस प्रकार से हमने यहाँ पर गूगल क्रोम को ओपन किया हुआ है, आपको इस प्रकार से गूगल क्रोम को या फिर फायरफॉक्स वगैरह को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको सर्च करना होगा J S F S S Jharkhand, है ना, J S F S S Jharkhand आपको टाइप करके क्या करना है, यहाँ पर आपको सर्च कर देना है। उसके बाद इस प्रकार से आपके सामने आएगा J S F S S dot Jharkhand dot G O V dot in का वेबसाइट देखने को मिलता है। आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देते हो उसके बाद जो है राशन कार्ड मैनेजमेंट सिस्टम का जो वेबसाइट है वो आपके सामने खुल के आ जाएगा। यहाँ पर कई तरह का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। ऊपर में जो है होम के बगल में आपको न्यू राशन कार्ड का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। मैं आपको आने वाले वीडियोस में बताऊंगा किस प्रकार से आप नया राशन कार्ड के लिए आवेदन कर सकते हैं, आप खुद से ही क्या क्या डॉक्यूमेंट लगता है, सारी चीज़ों के ऊपर मैं आपको आने वाले वीडियोस में बताने वाला हूं। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि इस तरह से आने वाले वीडियो आपको समय पर मिल सके। नीचे आपको चले आना है और अनुरोध के नीचे आपको कई तरह का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे किस प्रकार से आप राशन कार्ड का स्टेटस को चेक करेंगे। तो उसके लिए जो है आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है दोस्तों, चेक एप्लीकेशन स्टेटस का, हिंदी में लिखा हुआ है आवेदन की स्थिति जांचें। आपको राशन कार्ड का स्टेटस को चेक करने के लिए आपको चेक एप्लीकेशन स्टेटस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देते हो आपके सामने इस प्रकार से जो है डैशबोर्ड आ जाएगा। यहाँ पर आप दो प्रकार से चेक कर सकते हैं, राशन कार्ड नंबर से, दूसरा आपका एक्नॉलेजमेंट नंबर से। लेकिन दोस्तों सबसे बेहतर होगा आपको एक्नॉलेजमेंट नंबर से चेक करना चाहिए, क्योंकि अलग-अलग तरह का काम होता है, जैसे कि राशन कार्ड में नाम काटना हो गया, चढ़ाना हो गया, नाम संशोधन हो गया, या फिर नया राशन कार्ड हो गया, सभी के लिए अलग-अलग तरह का जो है एक्नॉलेजमेंट नंबर यहाँ पर निकल के आता है। तो यहाँ पर हम आपको जो है एक्नॉलेजमेंट नंबर के माध्यम से चेक करके बताने वाले हैं। और चाहे तो आप जो है इस चीज़ को राशन कार्ड नंबर से भी चेक कर सकते हैं, लेकिन बेटर होगा आप एक्नॉलेजमेंट नंबर से ही चेक कीजिए। तो चलिए यहाँ पर हम जो है इस जो है इसको भर देते हैं एक्नॉलेजमेंट नंबर को। उसके बाद आगे हम आपको बताते हैं किस प्रकार से आपको क्या करना है। और नीचे में जो है आपको यहाँ पर एक कैप्चा देखने को मिलेगा। इस कैप्चा को क्या करना है, आपको यहाँ पर भर देना है। तो चलिए यहाँ पर हमने लगभग कैप्चा को भी भर दिया है और उसके बाद हम आपको आगे का प्रोसेस बताते हैं। कैप्चा को भरने के बाद जो है आपको यहाँ पर सर्च पर क्लिक कर देना है। नीचे आपको सर्च का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्या करना है, क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार से आएगा, यहाँ पर पूरा ब्लैंक आ जाएगा, है। यहाँ पर आपको घबराना नहीं है कि यहाँ पर पूरा ब्लैंक आ रहा है, आपको नीचे चले आना है। जैसे ही दोस्तों आप नीचे चले आइएगा, यहाँ पर आपके सामने स्टेटस खुल के आ जाएगा, जहाँ पर आपको सबसे बड़े बड़े अक्षरों में जो है एक्नॉलेजमेंट नंबर देखने को मिलेगा, राशन कार्ड नाम आ जाएगा और कौन सा मेंबर का यहाँ पर आपने काम करने के लिए दिया था उसका नाम देखने को मिलेगा, फादर या फिर हस्बैंड का नाम रहेगा, आपका एड्रेस रहेगा, अप्लाई डेट आपको देखने को मिलेगा, किस डेट को आपने अप्लाई किया था और आपने किस चीज़ के लिए अप्लाई किया था। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा रिक्वेस्टेड फॉर, यहाँ पर हमने नाम को सुधार करने के लिए दिया था तो इसलिए यहाँ पर नेम चेंज देखने को मिलता है, है ना। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा आप जिस चीज़ के लिए आवेदन दिए थे, अगर आपने नाम चढ़ाने के लिए दिया था तो यहाँ पर आपको ऐड मेंबर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सबसे बड़ा बात यहाँ पर जो है दोस्तों आपका स्टेटस यहाँ पर देखने को मिलता है सबसे लास्ट में आपका स्टेटस अभी कहाँ पर है, देखिए यहाँ पर हमारा बता रहा है स्टेटस में पेंडिंग एट DSO, है ना। यहाँ पर जो है pending pending at DSO बता रहा है, तो यानी कि BSO हमारा क्लियर हो चुका है, अप्रूव हो चुका है। अब जो पेंडिंग है DSO में, और जैसे ये DSO approve हो जाता है उसके बाद जो हमारा ये जो नाम चेंज करने का प्रोसेस है ये कंप्लीट हो जाएगा और ये नाम जो है सुधार सुधार हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप अपने मोबाइल से, लैपटॉप या फिर कंप्यूटर से भी चेक कर सकते हैं कि आपका काम जो है कितना दूर हुआ है या फिर नहीं हुआ है। और जैसे ही अप्रूव हो जाएगा तो यहाँ पर जो है DSO approve लिखा के आ जाएगा और लास्ट आपका प्रोसेस होता है दोस्तों पेंडिंग DSO ही, DSO approve करेगा, उसके बाद जो आपका काम क्लियर हो जाता है। तो इस प्रकार से आप अपने मोबाइल से चेक कर सकते हैं। और राशन कार्ड से संबंधित आने वाले बहुत तरह के वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलने वाली है, किस प्रकार से ऑनलाइन करना है, क्या करना है, क्या डॉक्यूमेंट लगता है, सारी चीज़ों की जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए ताकि आने वाली इंफॉर्मेशन वीडियोज़ आपको समय पर मिल सके। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।